Hello friends, very good morning to all of you दोस्तों। तो आज डेट है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फरवरी। चलिए Editorial Analysis में आज के सेशन स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कौन कौन सा एडिटोरियल हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। देखो, जो सबसे पहला आज मैंने आर्टिकल ऐड किया दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इवन महिला सशक्तिकरण से भी हम इसको रिलेट करते हैं और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हो जाता है, तो इसलिए मैंने इस आर्टिकल को ऐड किया। लाइव मिनट में आया था दोस्तों, ये अट्ठारह तारीख का आर्टिकल था, ठीक है। देखो, संसद में महिलाओं का प्रतिनिधि बनाने की ज़रूरत है। अब देखो, संसद में आपको अगर देखोगे तो अगर हम 2016 की बात करें तो हमारे जो महिलाओं का प्रतिनिधित्व है वो लगभग लगभग बारह परसेंट के आसपास है, ठीक है। तो देखो, अभी आपका सोलहवां अंतिम जो आपका सोलहवीं लोकसभा का अंतिम सत्र अभी जस्ट हाल ही में समाप्त हुआ और उसमें बहुत सारे डाटा भी दिए गए कि संसद ने कितने कार्य किए, कितने बिल पारित हुए पूरे पाँच साल में, क्या क्या कार्रवाई की गई गई कौन कौन से बिल ऐसे थे जो अटक गए। तो उसको वो देखो हमसे पूछा नहीं जाएगा तो हम उसको अभी स्किप करते हैं। वो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा लेस इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट तो है बट अभी अभी के लिए थोड़ा सा वो लेस इंपॉर्टेंट है। मतलब डाटा तो बदलता रहता है तो डाटा याद करने की जरूरत नहीं है। हाँ, थोड़े से उसके मेन पॉइंट मेन पॉइंट आपको याद रखने हैं। अब देखो आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं सोलह सत्रहवीं लोकसभा चुनाव की। देखो, मार्च में अभी आपको चुनाव आयोग ऐलान कर देगा कब कब होने वाले हैं, आचार संहिता लागू हो जाएगी और अप्रैल मई के आसपास एग्जाम संपन्न, चुनाव संपन्न भी हो जाएगा इनका, और उसके बाद रिजल्ट भी आ जाएंगे, तो नई सरकार आ जाएगी, फिर बहुत नई नई चीज़ें हो जाएंगी। तो देखो, इसमें एक चीज़ कही जाती है कि अगर बात करते हैं कि महिलाओं का संसद में प्रतिनिधित्व कितना है, तो विश्व की अगर बात करें तो एक सौ तिरानवे देशों में भारत का स्थान इसमें आता है एक सौ तिरपनवा, ठीक है। महिलाओं के प्रतिनिधित्व की बात करें तब तो अगर अगर अब इसमें बात की जाती है कि देखो हमारा तो एक सौ तिरपनवा है, पहला कौन है, तो पहला नॉर्मली हम क्या सोचते हैं, नॉर्वे, स्वीडन, यही सारे कंट्री सोचते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जो आपका कंट्री टॉप पे है उसका नाम है रवांडा, ठीक है। रवांडा में बहुत लंबे समय तक इन्होंने गृह गृह युद्ध झेला है, प्लस अल्प विकसित देश है, ठीक है, least least develop country, least least developing country है ये, ठीक है, या लीस्ट डेवलप्ड कंट्री भी हम इसको कह सकते हैं। तो देखो, ये मतलब बहुत ही आश्चर्य आश्चर्यजनक है कि किसी ऐसे देश में जहाँ पे मतलब बहुत ज़्यादा डेवलप भी नहीं है, बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं है, फिर भी वहाँ महिलाओं को क्या किया गया, महिलाओं को जो संरक्षण दिया गया, ज़्यादा से ज़्यादा संसद में उनका बहुत ज़्यादा प्रतिनिधित्व है। अब देखो बात करते हैं आपका युगांडा के, तो युगांडा में लगभग इकसठ परसेंट के आसपास क्या है, महिलाओं की संख्या है। और ये रवांडा दुनिया का पहला देश है जिसकी संसद में महिलाएं पुरुषों से ज़्यादा है, पहला देश है, विश्व का पहला देश है। तो देखो, ये आपके एग्जाम पॉइंट से थोड़ा सा और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप ये चीज़ याद रखेंगे तो आप मेंस में लिखने का मौका मिलेगा, प्लस अगर आप प्रीलिम्स इस साल देने वाले हैं तो प्रीलिम्स में भी आपको ये देखो इनडायरेक्टली मदद करेगा।
ठीक है। इनडायरेक्टली ये आपको प्रीलिम्स में भी मदद करेगा, तो ये चीज़ याद रखिएगा, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब कुछ फैक्ट्स लेते हैं। तो देखो डाटा हम देखेंगे कि अगर हम बात करें देखो ब्रिक्स कंट्री में, तो ब्रिक्स कंट्री में भारत का उसे भारत किस नंबर पर आता है हम ये देख लेते हैं। भारत देखो टॉप पाँच कंट्री, आपको पता है ब्रिक्स में Brazil, Russia, India, China, South Africa है। देखो उसमें भारत का चौथा नंबर आता है, ठीक है। और उसके बाद सार्क देशों की बात करें तो आठ मेंबर है, सात सार्क देशों में भारत का नंबर आता है पाँचवाँ। उसके बाद एशिया की बात करें तो एशिया में देखो अठारह देशों में से भारत का रैंक आता है, इसमें तेरहवां नंबर पर आ जाता है भारत। अभी रैंक क्या है कि मतलब देखो यहाँ पे क्या है कि महिलाओं का प्रतिनिधित्व करने में कौन सा रैंक है आपको। सपोज करो पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में अगर महिलाएं पंद्रह परसेंट पार्टिसिपेट करती है, जो आपका लोकसभा का राज्यसभा का इलेक्शन होता है, दोनों मिला के अगर बात करें संसद की बात करते हैं हम, ठीक है। और इंडिया का कितना है, इंडिया का सपोज करो बारह परसेंट है। फिर अभी नेपाल ले लेते हैं, तो अगर हम नेपाल की लेंगे तो नेपाल की सपोज करो आपका दस परसेंट है। तो इस एक तरह से देखोगे तो टॉप पे कौन आएगा, पाकिस्तान आ गया, ठीक है, सेकंड पे इंडिया आ गया, थर्ड पे आपका नेपाल आ गया। तो अब इस तरह हम क्या कहेंगे, टू बाई थ्री थ्री कहेंगे इंडिया के लिए। इसका मतलब ये हुआ कि तीन कंट्रियों में जो इंडिया की रैंक है वो कितनी है, सेकेंड है। तो ये कॉन्सेप्ट सेम ऐसे ही है कि टॉप देखो पांच कंट्रियाँ थी, पांच कंट्रियों में चौथी रैंक है, आठ कंट्रियाँ थी, आठ में से पाँचवीं रैंक है, अट्ठारह कंट्रियाँ थी, अट्ठारह में से तेरह कंट्रियाँ। वैसे एक सौ इकतालीस कंट्रियों में से सर्वे किया गया था जिसमें से भारत को रैंक मिली थी एक सौ तीन। तो एज ए बस ये नॉलेज आपको मैंने अंडरस्टैंडिंग के लिए दी, अगर आप इसको लिखना चाहो तो आप इसमें मेंस में अगर लिख सकते हो तो लिख, आप इसको अगर बना के याद रख सकते हैं अगर इतनी ही चीज़ें, तो आपको बहुत ही अच्छा नंबर इसमें मिल सकता है। तो अगर रवांडा सबका परसेंटेज की बात करें तो sixty three point eight percent है। तो इस बहुत ही बढ़िया चीज़ है और बहुत ही मतलब अद्वितीय कह सकते हो, मतलब अविश्वसनीय चीज़ ऐसी कि हो जाए। आप देखो हम नॉर्मली हम क्या करते हैं, नॉर्डिक देशों की बातें करते हैं, नॉर्डिक या आप स्कैंडिनेवियन कंट्री की बात करते हैं। देखो अब एक बेसिक डिफरेंस बताता हूँ आपको स्कैंडिनेवियन में और आपका नॉर्डिक में। नॉर्मली कहा तो रखा नॉर्मली देखो दोनों को सेम ही कहा जाता है, लेकिन स्कैंडिनेवियन और नॉर्डिक में दोनों में डिफरेंस होता है। स्कैंडिनेवियन कंट्री दोस्तों इसमें नॉर्मली जो जनरली ये लोग बोलते हैं डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन को बोलते हैं। लेकिन अगर नॉर्डिक कंट्रीज़ की बात करें तो उसमें डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन के साथ साथ फिनलैंड आता है, आइलैंड आइसलैंड भी आता है, ठीक है। इसके साथ इसके साथ साथ क्या है कि इनकी कुछ टेरिटरीज है, जैसे आपका बात करें तो ग्रीनलैंड है किसकी, डेनमार्क की। ऐसे बहुत सारी इनकी क्या है टेरिटरीज है, उनको भी क्या कर किया जाता है इसमें ऐड के मतलब ऐड कर ऐड करके हाँ, उनको हम काउंट करते हैं, ये नॉर्डिक आपका नॉर्डिक कंट्रीज़ है, ठीक है। तो आपको डिफरेंस बेसिक थोड़ा सा ये याद रखना है कि नॉर्डिक और आपका स्कैंडिनेवियन कंट्री में डिफरेंस क्या है। अब देखो बात की जाती है यूके में, तो यूके में देखो लगभग आप देखेंगे तो बत्तीस परसेंट महिलाओं का प्रतिनिधित्व है संसद में, और यूएसए की बात करेंगे तो तेईस परसेंट। अब ऐसे अगर हम कंपेयर करें तो भारत में देखो ये बहुत ही ज़्यादा कम है, ठीक है। और अगर भारत की एशियाई में बात करते, एशिया, एशियाई, एशिया में बात करें, सार्क देशों में बात करें, तो उसमें भी महिलाओं का प्रतिनिधित्व भारत का बहुत ही लोएस्ट स्तर पे है। ये सारी चीज़ें हमने अभी तक देख ली। अब देखो बात करते हैं एशिया में कंट्री की वुमेंस की रिप्रेजेंटेशन कैसी है, मतलब नॉर्मली सबसे अगर ज़्यादा से कम की तरफ देख रहे हैं तो भारत का हमने कितना निकाला था, लगभग लगभग बारह परसेंट के आसपास। अब चाइना के देखें तो चाइना लगभग लगभग दोस्तों पच्चीस के आसपास आ जाता है। इवन हमारा पड़ोसी देश नेपाल के देखोगे तो कितना है, लगभग तीस के आसपास है। तो देखो ये चीज़ की जाती है, देखो एशियन कंट्री आपको ब्राउन कलर में मिलेगा, ठीक है, सार्क कंट्री आपका आपको ग्रीन कलर में है, ठीक है। तो अब Nepal, Afghanistan, Philippines, Singapore, Vietnam, इन सब में इवन इंडिया के कंपेयर करेंगे तो जस्ट डबल है महिलाओं का प्रतिनिधित्व, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, देखो भारत में स्थिति क्या है। अब भारत की स्थिति की बात करें, देखो पाँच सौ पैंतालीस आपको पता है कि लोकसभा सदस्य चुने जाते हैं। इसमें अभी देखो इस साल जो दो हज़ार चौदह में आई थी वो पैंसठ महिलाएं चुनकर आई थी, उसमें से लगभग लगभग बारह परसेंट के आसपास हो जाती है। अब एक चीज़ और कही जाती है राइटर के द्वारा, देखो सोलहवीं लोकसभा में भले ही बारह परसेंट थी, लेकिन पिछली सरकारों के कंपेयर में दो परसेंट ज़्यादा थी। पिछली कम, कम पिछली सरकारों में नौ परसेंट या दस परसेंट के आसपास ही रहते थे, लेकिन इस लोकसभा चुनाव में एटलीस्ट दो परसेंट महिलाओं की भागीदारी बढ़ी है। तो एक अच्छी चीज़ इनके द्वारा कही जाती है। अब देखो बहुत सारे लोग कहते हैं कि देखो ऐसा क्यों है कि महिलाओं का प्रतिनिधित्व नहीं है। अब देखो इसके साथ चुनौतियाँ क्या हैं, आपको अगर पता हो तो देखो एक विधेयक आया था महिला आरक्षण विधेयक दो हज़ार आठ में, ठीक है, एक सौ आठवां संविधान संशोधन विधेयक था, जिसको आज तक पारित नहीं कराया गया, ठीक है, कि महिलाओं को उसमें अब प्रावधान मैं बताता हूँ आपको क्या था। प्रावधान यह था कि जो लोकसभा और विधानसभा के इलेक्शन होते हैं उसमें जो तैंतीस परसेंट सीटें हैं ना वो महिलाओं को आरक्षित होनी चाहिए, ठीक है। तो ये पॉइंट था इसमें, लेकिन वो बिल पास हो ही नहीं पाया आज तक, नौ साल से ज़्यादा हो गए लेकिन वो बिल पास नहीं हो पाया। अब देखो बात करते हैं महिलाएं की स्थिति क्या है, मतलब अगर महिलाएं हैं तो क्यों नहीं पार्टिसिपेट कर रही हैं, रीज़न क्या है, इन सारे पहलू पर अगर हम बात करें तो आप पाएंगे कि देखिए कार्य और परिवारों का दायित्व तो सबसे ज़्यादा किसके ऊपर होता है, घर की महिला के ऊपर। घर का जितना काम है वो महिला करती है, अगर वर्किंग है तब भी करना पड़ता है उसको। तो ये एक तरह से जो हमारा सोसाइटी है उसके मानसिकता ऐसी हो चुकी है कि जो जो महिलाएं होती हैं वो घर का काम संभालने के लिए होती हैं, बच्चे संभालने के लिए होती हैं। तो देखो उस कुरीतियों से उनको बाहर निकलना बड़ा मुश्किल है। आपको लग रहा होगा कि आप सिटी में रहते होंगे या रहती होंगी तो लग रहा हो कि नहीं ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, बट आज भी आप अगर कोई आपसे पूछेगा कि भारत कहाँ बसता है तो दोस्तों भारत गाँव में बसता है। तो गाँव में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है और आज के टाइम पे अभी भी इवन शहरों में ये हालत है। अगर गाँवों की बात करेंगे तो गाँव में भी बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें हैं जो अभी तक भी हम उन चीज़ों से निकल नहीं पाए हैं जो हमारी पुराने ख्यालात रहे हैं या हमारे पुरानी पीढ़ियों से हमें विरासत के रूप में चीज़ें मिली है जो अच्छी नहीं है।
ठीक है, हम उसको एक बोझ को ढोते आ रहे हैं। इवन महिलाओं में भी ये हालत हो गया है दोस्तों कि महिलाएं भी ये सोचती हैं मेरा काम क्या है, घर में बच्चों को पालना है, ठीक है, घर में खेती का काम करना है घर के आसपास का, उसके साथ साथ क्या करना है, घर घर में जितनी भी काम है वो सारा का सारा महिलाओं की जिम्मेदारी है, तो महिलाओं को ही करना पड़ेगा। इवन महिलाओं की ये थिंकिंग है। तो देखो इसमें लेखक यही चीज़ कहते हैं दोस्तों कि इन सारी चीज़ों को बदलने की ज़रूरत है। अब समय आ गया है कि हमें महिलाओं को क्या करना पड़ेगा, महिलाओं को हमें जागरूक कराना पड़ जागरूक बनाना पड़ेगा, उनको अपने अधिकार बताने पड़ेंगे। ये देखो सबसे बड़ी और सबसे अच्छी चीज़ ये कही जाती है कि देखो हम स्कीम्स तो लाते हैं, पहल भी करते हैं, सारी योजनाओं की कार, कार्रवाई भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन एक तो महिलाएं इंटरेस्ट नहीं लेती, दूसरा उनको पता भी तो नहीं होता। आप इंटरेस्ट तो तब लो ना जब आपको पता हो। तो लेखक इसमें कहते हैं देखो एक तो हो गया कि आपको पता है तब आपने इंटरेस्ट लिया, एक ये है कि आपको पता ही नहीं है तो आप इंटरेस्ट कहाँ से लोगे। तो ये क्रिटिसिज्म लेखक करते हैं। लेखक यही कहते हैं कि देखो हमें जोर ज़्यादा से ज़्यादा क्या जाने कि इनको अपने अधिकारों को जानकारी देनी चाहिए कि आपको अगर तैंतीस परसेंट का आरक्षण मिलेगा तो आपको क्या क्या लाभ होगा, आने वाली पीढ़ियाँ आपकी अच्छी हो सकती हैं, सब कुछ एक तरह से बेटर समन्वय हो सकता है। प्लस आपको देखो पूरा घर बार एक औरत संभालती है तो वो देखो आने वाले टाइम में वह महिला पूरी सोसाइटी में अच्छा कंट्रीब्यूट करेगी, अपने घर और परिवार को एक अच्छे संस्कार और भी दे पाएगी। ठीक है, तो ये सारी ऐसी चीज़ें थी जिसमें आप एक एक करके इसमें क्या कर सकते हैं, लिखते चले जा सकते हैं। ठीक है, तो देखो एक चीज़ और है कि देखो आप एक चीज़ और कही जाती है, देखो अगर हम राजनीतिक दलों में आरक्षण दे भी देते हैं तो देखो लोकसभा राज्यसभा में तो ये हमारे काम आएगा। काम इन द सेंस की अब कैसे मैं कह रहा हूँ काम आएगा। देखो अगर आप ग्राम प्रधान का इलेक्शन देखते होंगे तो ग्राम प्रधान के इलेक्शन में भी उनको आरक्षण मिला हुआ है। कहने के लिए तो फीमेल लड़ती है इलेक्शन, लेकिन उसके परिवार या तो हस्बैंड है या तो या तो उसके ससुर हैं, जो भी है, ठीक है, तो वो लोग क्या करते हैं पूरा वही दिखाते हैं कोई पूरा प्रधान है। जो लोग गाँव में रहेंगे उनके साथ अगर उन्होंने देखा होगा कि नाम महिला का है लेकिन प्रचार पुरुष करेगा, कहीं जाना है तभी पुरुष जाएगा, कोई कार्रवाई करनी है तभी पुरुष आएगा, गांव में कोई झगड़ा हुआ है तो उसको भी सुलटाने वही आएगा। उसके अलावा कहीं नदी का झगड़ा हो गया, कहीं रोड का झगड़ा हुआ, किसी का ज़मीन का झगड़ा हुआ, सारे मामले में जो पुरुष प्रधान है, पुरुष प्रधान नहीं है, पुरुष उस प्रधान के घर का है, वो आके सुलह सपाटा करता है। लेकिन जबकि किसको आना चाहिए, तो जो महिला प्रधान है उसको आना चाहिए था। ठीक है, तो ये चीज़ भी हम जो हमारे अंदर बसी हुई है उसको भी हमें देखो दूर करने की जरूरत है। अगर महिला प्रधान चुन के आई है, अगर महिला प्रधान को चुना गया है तो सारे जितने भी आपके यहाँ पे झगड़े हो रहे हैं अपने ग्राम सभा में या ग्राम पंचायत क्षेत्र के अंतर्गत, सारा का सारा सॉर्ट आउट किसको करना चाहिए, इस महिला को। लेकिन इनडायरेक्टली क्या है कि उसका जो हस्बैंड होता है या उसके ससुर होते हैं वो अपने आप को मानते हैं कि नहीं यही अब हमारे ये अब बॉस है और ये ग्राम प्रधान है। तो ये जो मेंटलिटी है वो भी देखो चेंज करने की ज़रूरत है। अब देखो लोकसभा में क्यों ये लागू नहीं होगा, अब लोकसभा में तो अपने फैमिली का कोई मेंबर तो आप ला नहीं सकते पार्लियामेंट में, तो उसमें क्या है, उसमें तो फीमेल को ही आना पड़ेगा।
चाहे आप विधानसभा की बात करें चाहे आप लोकसभा की बात करें, तो एक अच्छी पहल है। अब देखो क्वेश्चन क्या आपसे बन सकता है, क्वेश्चन यही आपसे बन सकता है। देखो संसद में महिलाओं का प्रतिनिधित्व महिला सशक्तिकरण के स्वरूप को दर्शाता है, क्या संसद में महिलाओं का आरक्षण मिलना चाहिए? तो सबसे पहले देखो क्या संरक्षण, क्या संसद में महिलाओं को आरक्षण मिलना चाहिए? आप लास्ट में देंगे हाँ, संसद में महिलाओं को आरक्षण मिलना चाहिए, क्योंकि उनके साथ बहुत ज़्यादा टाइम तक क्या है उन्होंने यातनाएँ झेली हैं जिससे वो अभी तक भी उभर नहीं पाई हैं। तो अगर हम इनको ऐसा कुछ प्रावधान करते हैं तो आने वाले टाइम में महिला सशक्तिकरण के तरफ ये कि बहुत ही बड़ा कदम होगा। अब देखो संसद में महिलाओं का प्रतिनिधित्व, महिलाओं का प्रतिनिधित्व महिला सशक्तिकरण के स्वरूप में दर्शाता है, बिल्कुल दर्शाता है। आप इसको कह सकते हो कि ये हमारे क्या करेगा, महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। ठीक है, तो ये दोनों पॉइंट्स आप ऐसे करके इसको लिख सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं, पलटवार के डर से सहमा पाकिस्तान। अभी देखो पाकिस्तान अभी भी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। अब ये आप मैं इस क्यों कर ये आपको दिखा रहा हूँ, रीज़न ये है कि देखो इसको आप कहीं भी अगर अगर भारत पाकिस्तान के रिलेशन के बारे में पूछा जाए कि हमारे अंदर इतने भारत और पाकिस्तान के बीच इतना मतलब अविश्वास क्यों है, तो उसका रीज़न देखो क्या है, अभी आपको जस्ट समझ में आ जाएगा। भारत ने बहुत सारे एलिगेशंस लगाए हैं पाकिस्तान के ऊपर, और पाकिस्तान ने सफाई में क्या बोला अब आप ये देख लीजिए। पहला, इनके प्रधानमंत्री इमरान खान जी ने कहा जंग छेड़ना आसान है लेकिन उसे ख़त्म करना मुश्किल है, पहली चीज़। दूसरा, उन्होंने कहा कि भारत सबूत दे तो हम कार्रवाई करेंगे। तीसरी चीज़, उन्होंने कहा जम्मू कश्मीर में ऐसा घटना क्यों होती है, ये सोचने पर विचार करना चाहिए भारत सरकार को। तो उन्होंने कहा देखो युद्ध करना आसान है लेकिन उस युद्ध कब ख़त्म कर होगा ये किसी के बस में नहीं है, इवन भगवान भी अल्लाह जाने कि क्या अंजाम होगा इसका। दूसरा, उन्होंने कहा देखो पाकिस्तान इस पूरे क्षेत्र में अस्थायी चाहता है, मतलब उन्होंने कहा कि हमारा जो भारत मतलब हम भारत के साथ साथ जितने भी इस एरिया पूरे एरिया इस रीजन में कंट्रीज़ हैं, पाकिस्तान उनके साथ शांति चाह रहा है, तो आप प्लीज़ इसके लिए कॉर्पोरेट करिए, हम आपके हम आपसे बात करने को रेडी है, बट ऐसे ही आप इनडायरेक्टली हमारे ऊपर एलिगेशन मत लगाइए। अब देखो ये तो कहा इन्होंने आपके इमरान खान ने। अब देखो रियलिटी क्या है हम बात करते हैं। अब उन्होंने कहा कि अब हमें सबूत दो। अब देखो नाइन इलेवन का जो हमला हुआ, ठीक है, उसमें भी पाकिस्तान, ठीक है, मुंबई हमला हुआ छब्बीस, ठीक है, छब्बीस ग्यारह, उसमें भी क्या है, उसमें भी पाकिस्तान का हाथ। अभी अगर बात करें मसूद अजहर, मसूद अजहर कहाँ रहता है? पाकिस्तान में। अब इससे बड़ा सबूत क्या चाहिए? लेखक कहते हैं कि अब मसूद अजहर को हम मसूद अजहर को छुड़वाया गया प्लेन हाईजैक करके उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत को, भारत गवर्नमेंट ने उनको छोड़ा था। तो बोलते वो कहाँ रहते हैं? वो तो पाकिस्तान में ही रहते हैं। तो जो एक आतंकवादी का मैंने नाम बता दिया जो पाकिस्तान में रहता है, तो अब अब आप एक्शन लीजिए ना। आपने कहा कोई सबूत दीजिए, कोई चीज़ बताइए। उसने पार्लियामेंट में उस पर्सन ने हमला कराया था जो जिसको हमने पकड़ा भी था, बाद में प्लेन हाईजैक होने के बाद प्लेन हाईजैक के एवज में हमें उनको छोड़ना पड़ा था, ठीक है।
तो अगर आप कहते हो भैया नया पाकिस्तान है, तो इन सारी चीज़ों अगर आप कहते हो कि नया पाकिस्तान है तो मसूद मसूद अजहर को सबसे पहले पकड़िए और या तो भारत भेजिए या तो उनको अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय से क्या करें, दंड का पर दंड का प्रावधान कराएं, इनको आतंक विश्व के मतलब वैश्विक आतंकवाद घोषित करने में हमारी मदद करें। ये बहुत सारे इसमें लेखक हमारे मतलब इसमें पॉइंट्स क्रिटिसाइज करते हैं इनको, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल के थ्रू मैंने ऐसे पॉइंट बता दिए जो शायद आपको एग्जाम रहे तो आप मतलब याद रहे तो आप एग्जाम में इसको बेटर तरीके से लिख पाएंगे। अब बात करें देखो भारत, सऊदी अरब, पाकिस्तान, ठीक है, ट्रायंगल की हम बात करते हैं अगर, तो हम भारत के पक्ष में देखेंगे, सऊदी अरब के पक्ष में देखेंगे, पाकिस्तान के पक्ष में देखेंगे, इसके साथ ईरान और यूएसए को भी थोड़ा सा हम ऐड करेंगे। अगर बात करें देखो 2016 में प्रधानमंत्री मोदी जी सऊदी अरब गए थे, तो उसके कुछ अब अभी से कुछ समय पहले की बात करें तो देखो रियाद डिक्लेरेशन हुआ, उसमें सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस है मोहम्मद बिन सलमान, ये है मोहम्मद बिन सलमान, ठीक है, मोहम्मद बिन सलमान। तो इन्होंने क्या कहा कि देखो भारत उन आठ देशों में शामिल है जिसके साथ क्या है कि सऊदी अरब अपना राजनीतिक साझेदारी मजबूत करना चाहता है। तो आपको पता है कि देखो सऊदी अरब नॉर्मली क्या है, ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्री है। तो सऊदी अरब के देखो जो ऑयल कंट्री है सऊदी अराका अरामका, ठीक है, सऊदी उसका नाम है S A U D I Aramco, Saudi Aramco, ठीक है, सऊदी अरामको और अबू आ, आपका Abu Dhabi national oil company के साथ मिलके उन्होंने जो भारतीय ऑयल कंपनी है उनके साथ मिलके यहाँ पे 44 बिलियन डॉलर का क्या किया, इन्वेस्टमेंट किया है। 44 बिलियन डॉलर के इन्वेस्टमेंट में समझौता किया है, जो यहाँ पे रिफाइनरीज वगैरह यहाँ पे क्या करी जाएगी, स्थापित की जाएगी। आपका रतनगढ़ यहाँ पे है महाराष्ट्र में, ठीक है, तो ये महाराष्ट्र में स्थापित की जाएगी, तो आप ये भी पॉइंट याद रखिएगा। साउथ अफ्रीका ने देखो तीन, साउथ अफ्रीका की अगर बात कर, south America, sorry South Africa बोल रहा हूँ मैं, सऊदी अरब, सॉरी अगर मैंने साउथ अफ्रीका अभी तक बोला हो तो माफ़ करिएगा, सऊदी अरब बोलना था मुझे, ठीक है, तो याद रखिएगा साउथ अफ्रीका नहीं है, सऊदी अरब है। अगर बहुत मुझे लग रहा है शायद मैंने बहुत मतलब शायद मैंने साउथ अफ्रीका इससे पहले बोल दिया था। तो देखिए अब अभी आपको अगर देखेंगे तो अगर सऊदी अरब की बात करें तो देखो सऊदी अरब अगर ऑयल एक्सपोर्टिंग मतलब भारत की अगर बात करें तो भारत भारत अगर अगर तीन मेजर कंट्रीज से ऑयल इंपोर्ट करता है तो उन टॉप थ्री में एक नाम आता है आपका सऊदी अरब का, ठीक है। तो देखो अब सऊदी अरब को हम लेके बात करते हैं कि देखो भारत क्या सऊदी अरब के बारे में सोचता है और एक्चुअल में क्या चीज़ है वो भी हमें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं, देखो सऊदी अरब अब पाक की तरफ नहीं है, हमें ये लगता है, मतलब अब धीरे धीरे हमारे पक्ष में आने लगा है। दूसरी हम ये चीज़ सोचते हैं कि देखो जम्मू कश्मीर को लेकर पहले सऊदी अरब कहता था कि ये पाकिस्तान के साइड लेता था, कहता था पाकिस्तान का पार्ट है, लेकिन अब उससे क्या हुआ, अब अपने आप को थोड़ा करेक्ट किया है और अब वो भारत को पार्ट मानने को रेडी है, मतलब कहता है कि भारत पार्ट है। दूसरा ये इनके प्रिंस ने आज मतलब अभी कल भी कहा ये चीज़ कि हम क्या करते हैं, भारत और पाकिस्तान के रिश्ते को सुधारना चाहते हैं। इनडायरेक्टली उन्होंने ये कहना चाहते थे कि देखो हम मीडिएटर की भूमिका निभाना चाहते हैं, ठीक है, कि आप अगर आप चाहें तो हम सुलह सपाटा आप लोग का करा सकते हैं।
लेकिन आपने देखो हमेशा भारत ने एक चीज़ कही है, जम्मू कश्मीर के मामले में कहा था देखो ये हमारा संप्रभुता का मामला है और ये जम्मू कश्मीर हमारा पार्ट है, इस पर कोई मतलब कोई किसी किसी को बात करने की ज़रूरत है ही नहीं, ठीक है। ये हमारा बायलैटरल मामला है तो अपने खुद से सुलझाएंगे। अब ये भारत का पक्ष रहता है। अब देखो हम बात करते हैं पाकिस्तान और सऊदी अरब की। अगर हम पाकिस्तान सऊदी अरब की बात करें तो देखिए आप पाएंगे कि हमें लगता है कि देखो पाकिस्तान और सऊदी अरब का रिलेशन ख़राब हो रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको देखो अभी क्या है कि ईरान में कुछ दिन पहले की बात है, ईरान में इनके एक रॉयल गार्ड्स हैं, इनके ऊपर हमला हुआ जिसमें लगभग लगभग चौबीस लोग मारे गए। तो अब ईरान ने क्या कहा, ईरान ने कहा कि पाकिस्तान ने हमला कराया, पाकिस्तान का नहीं, पाकिस्तान कहता नहीं हमने नहीं करा, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान को एलिगेशन लगाया कि पाकिस्तान ने कराया है। अब आपको पता है कि ईरान क्या है, शिया कंट्री है, पाकिस्तान क्या है, सुन्नी कंट्री है, सऊदी अरब क्या है, सुन्नी कंट्री है। देखो ये भी सुन्नी कंट्री, ये भी सुन्नी कंट्री, तो जाहिर सी बात है इन दोनों में आपस में पटेगा सुन्नी सुन्नी। और ईरान क्या है, शिया कंट्री है। तो देखो अभी पाकिस्तान से रिलेशन ख़राब हो गए। तो मैंने आपको I R में बताया था कि दुश्मन का दुश्मन हमेशा दोस्त होता है। अगर ए का दुश्मन बी है तो अगर ये आप हो, ठीक है, तो ये बी आपका क्या हो जाएगा, अगर आप ये, ये आपका दुश्मन है, ये इसका दुश्मन है, तो ये आपका ऑटोमेटिक दोस्त होना चाहिए। अगर आप नहीं कर रहे हैं ऐसा तो आप बहुत गलत कर रहे हैं। दुश्मन का दुश्मन हमेशा दोस्त होता है। तो यही आप यहाँ पे हो जाएगा, ईरान और पाकिस्तान दुश्मन दुश्मन हो गए, ठीक है, और सऊदी अरब और ईरान में नहीं पड़ती है, तो ये भी दुश्मन ये भी दुश्मन, तो ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, पाकिस्तान और सऊदी अरब आपस में दोस्त हो जाएंगे, ठीक है। तो ये भी चीज़ कही जाती है कि देखो पाकिस्तान ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा दूर है इनसे। पहली चीज़ अभी आपको पता है कि पाकिस्तान इंडिया आने से पहले सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस कहाँ गए थे, पाकिस्तान, पाकिस्तान गए फिर इंडिया आए हैं, ठीक है। ये भी चीज़ आपको नोटिस करने की ज़रूरत है कि देखो पहले कहाँ गए, वो पाकिस्तान गए। ऐसा भी हो सकता था पहले इंडिया आते उसके बाद जाते टाइम उधर से होके चले गए होते, ठीक है। तो इसका देखो फ़र्क पड़ता है बहुत सारी चीज़ों पे, तो ये चीज़ याद रखिएगा। उसके आगे अगर हम बात करें, अगर उसके आगे देखो हम बात करें, अब ईरान की बात करें, यूएसए की बात करें, पाकिस्तान की बात करें, सऊदी अरब की बात करें, इंडिया की बात करें। अब देखो इंडिया का रिलेशन इससे अच्छा है, हम इनसे रिलेशन सुधार रहे हैं, हमारा इनसे रिलेशन ठीक है। अब यूएसए की बात करें तो यूएसए का रिलेशन बस एक ही दो ही कंट्री के साथ है, एक तो इनके साथ है, एक हमारे साथ है, ठीक है। अब देखो ईरान, ईरान के साथ यूएसए के रिश्ते अच्छे नहीं है, तो जब ईरान का यूएसए के साथ रिश्ते अच्छे नहीं होंगे तो आप इनडायरेक्टली क्या सऊदी अरब का और यूएसए का रिश्ता बहुत ही प्यारा है। तो इसमें क्या होगा, देखो ये फिर से बाइफर्केट हो जाएगा और ये ईरान दूर हो जाएगा, मतलब ईरान से रिश्ते साउथ साउथ सऊदी अरब के ख़राब हो जाएंगे। अब इस केस में देखो पाकिस्तान से ज़्यादा रिलेशन क्या था सऊदी, अभी पाकिस्तान का यूएसए से रिलेशन बहुत ज़्यादा ख़राब रहा बीच में, लेकिन अभी सऊदी अरब इसमें एक की रोल निभा रहा है जो मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है पाकिस्तान को, ठीक है। तो देखो अब इनडायरेक्टली अगर आप देखोगे तो देखो यूएसए, सऊदी अरब, इंडिया, ये लगभग लगभग तीन गुट ऐसा है जो एक दूसरे को देख, देखने में लगता है कि नहीं ये आप तीन, तीनों एक दूसरे को सपोर्टिव है। लेकिन अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में अभी तालिबान का भी क्या है, अभी यूएसए के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने बोला कि हम यहाँ से अपने ट्रूप्स हटाएंगे, अपने सैनिक हटाएंगे। जैसे ही ये अपने सैनिक हटाएंगे तो ईरान भी यहाँ दबदबा बनाना चाहेगा, पाकिस्तान भी यहाँ दबदबा बनाना चाहेगा, रसिया भी यहाँ पे कुछ ना कुछ कार्रवाई करने की सोचेगा। तो देखो अब यहाँ पे इनको कौन सपोर्ट करेगा, तो इस इस कंडीशन में ईरान को सपोर्ट करेगा सऊदी अरब या पाकिस्तान को सपोर्ट करेगा। तो अगर आप देखेंगे तो ये इनडायरेक्टली किसको सपोर्ट करेंगे, पाकिस्तान को। तो यही लेखक इसमें मतलब क्लास में तो क्रिटिसाइज़ करते हैं कि आपको जितना सही लग रहा है कि पाकिस्तान से दूर है अभी सऊदी अरब, ऐसा नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। सऊदी अरब अभी भी क्या है, पाकिस्तान के पास में है। हमारा देखने का बस नज़रिया थोड़ा सा क्या है, अलग है। तो ये सारे पॉइंट्स दोस्तों मैंने एक एक करके आपसे डिस्कस किए, ठीक है। तो देखो भारत में अब बढ़ेगा निवेश भी, निवेश की भी बात की गई थी। अब देखो एक रिमिटेंस की बात करें तो रिमिटेंस भी देखिए, जो हमें बाहर से पैसे आते हैं, देखो पाकिस्तान से सऊदी अरब भेजे जाते हैं, जो पाकिस्तान में जाके सऊदी अरब के काम लोग करते हैं, छः अरब डॉलर के आसपास, सॉरी छः अरब डॉलर के आसपास भेजते हैं। उसके बाद भारतीयों की बात करें तो लगभग ये दस हज़ार, दस, दस, दस अरब डॉलर के आसपास भेजते हैं। देखो सऊदी अरब में ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान के भी लोग नहीं हैं, पाकिस्तान के भी बहुत सारे लोग हैं, जितना लगभग इंडिया के हैं उससे थोड़े से ही कम है, बहुत ज़्यादा कम नहीं है, जो वहाँ पे सऊदी अरब में रह के काम भी करते हैं, ठीक है। तो देखो सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए इसमें जितने भी थे, चाहे यूएसए की बात करें, चाहे आपका ईरान की बात करें, चाहे पाकिस्तान की बात करें, चाहे सऊदी अरब की बात करें, चाहे इंडिया की बात करें, ठीक है। इन तीनों का देखो लगभग लगभग ट्रायंगल ही मैंने पूरा बता दिया। अब चाबहार पोर्ट भारत ने कहाँ बनाया ये भी याद रखिएगा, ईरान में, तो वो भी अगर आपसे एग्जाम में पूछे तो आप उसको कोट कर सकें, ठीक है दोस्तों। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही रखते हैं। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। Thank you so much, have a great day. हमेशा की तरह खुश रहिए, लोगों में प्यार बांटते रहिए। God bless you all.